हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NMR Spectroscopy. NMR का फुल नेम होता है Nuclear Magnetic Resonance. बेसिकली हम लोग इंट्रोडक्शन और प्रिंसिपल डिस्कस करेंगे NMR Spectroscopy का। एडिशनली हम लोग एक सिंगल कंपाउंड लेंगे और उसमें NMR का स्पेक्ट्रम कैसे आता है वो भी समझेंगे बहुत ही सिंपलेस्ट वे में। So let's start this topic. तो NMR में जो फर्स्ट पॉइंट होता है that is proton is present in nuclei, shows spin movement and act as a tiny magnet. तो NMR का बेसिकली बात करते हैं तो हम लोग Proton NMR से स्टार्ट करते हैं और Proton NMR की बात की जा रही है तो वहां पर प्रोटॉन प्रेजेंट होगा। प्रोटॉन कहाँ पर प्रेजेंट होता है? प्रोटॉन प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस में। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये न्यूक्लियस है, इसमें प्रोटॉन प्रेजेंट है, न्यूट्रॉन प्रेजेंट है और इसके सराउंडिंग में इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होते हैं। तो इससे क्या होता है, ये जो प्रोटॉन होता है इसमें एक स्पिन होता है। स्पिन कैसे होता है आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इस तरीके से ये प्रोटॉन जो है अपने एक्सिस पे स्पिन करता है, जैसे यहाँ पर दिख रहा है, जिसकी वजह से ये जो प्रोटॉन है एक छोटा मैग्नेट जैसा वर्क करता है। इसको हम लोग इलस्ट्रेशन में देखेंगे तो मान लो ये प्रोटॉन है तो ये अपने एक्सिस पे ऐसे घूम रहा होता है, ठीक है। जब ये ऐसा घूमता है तो एक टाइनी मैग्नेट जैसा काम करता है। इसका मतलब एक साइड इसका नॉर्थ पोल होगा, मान लो ये नॉर्थ पोल है तो इस साइड साउथ पोल होगा। इसी को उल्टा लटका दें तो ये नॉर्थ पोल हो जाएगा, इस साइड साउथ पोल हो जाएगा। तो अल्टीमेटली हमारे कहने का मतलब ये है कि प्रोटॉन प्रेजेंट होगा और जब वो स्मॉल मैग्नेट जैसा काम करेगा तब उसमें Nuclear Magnetic Resonance होता है या फिर NMR Spectroscopy उसका कर सकते हैं। Next point is that due to EMR, जो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है Nuclear Magnetic Resonance में वो रेडियो वेव्स होता है, पहले ही हमने डिस्कस किया हुआ है प्रीवियस वीडियोस में। So resonance in this tiny magnet takes place and the process is known as nuclear magnetic resonance. तो ये जो प्रोटॉन है जो एक टाइनी मैग्नेट जैसा काम कर रहा है, इसमें जब रेजोनेंस होता है वहीं पर वो सिग्नल देता है NMR में, उसी को हम लोग मेजर कर रहे होते हैं। नेक्स्ट, एटम और atoms having spin quantum number that is denoted by I is equal to zero are NMR inactive. तो जो भी एटम है या फिर एटम्स होते हैं जिनका Spin Quantum number जीरो होता है वो NMR में कोई सिग्नल नहीं देते हैं, वो इनएक्टिव होते हैं। इसके एग्जाम्पल होते हैं हमारा C12, ऑक्सीजन 16, ये सारे। तो ये NMR इनएक्टिव क्यों होते हैं, Spin Quantum number क्या होता है, इन सब का एकदम डिटेल्ड वीडियो देखना है, पूरा बेसिक से पढ़ना है एक एक चीज। GPAT की तैयारी करनी है, B. Pharm का, M. Pharm का Pharmaceutical ANalysis पढ़ना है तो हमारे एप्लीकेशन पे वेरियस कोर्सेस अवेलेबल है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप हमारा live lectures plus recorded lectures का जो कोर्सेस है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं आगे।
Atoms should have I is equal to more than zero. तो कोई भी एटम जिसका Spin Quantum number जीरो से ज़्यादा होता है वो सारे एटम्स NMR एक्टिव होते हैं। इन एटम्स का एग्जाम्पल होता है वन एच जिसका Spin Quantum number हाफ होता है, टू एच जिसका Spin Quantum number वन होता है, C thirteen carbon thirteen N M R होता है जिसका Spin Quantum number भी हाफ होता है, then nitrogen fourteen spin quantum number one होता है, oxygen seventeen spin quantum number five by two होता है, फ्लोरीन नाइनटीन, फास्फोरस थर्टी वन, क्लोरीन थर्टी फाइव। तो ये जितने भी एटम्स हैं इन सब का NMR हो सकता है। अभी तक आपने हो सकता है सुना हो कि proton NMR means one H NMR होता है और C13 NMR होता है, बट वो कंप्लीटली सही नहीं है। वो दोनों NMR तो होते ही हैं, बट इन सारे एटम्स का भी NMR हो सकता है। उन सभी एटम्स का NMR हो सकता है जिनका spin quantum number I is equal to zero ना हो, means I is equal to more than zero हो, उन सब का NMR हो सकता है। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट। तो यहाँ पर मान लो हमारे पास कुछ प्रोटॉन्स है जो रैंडम डायरेक्शन में है, ठीक है, इसमें मैग्नेटिक फील्ड है बट उन मैग्नेटिक फील्ड का कोई डायरेक्शन नहीं है। इसमें ये प्रोटॉन इधर नॉर्थ में इधर साउथ है, इसका इधर नॉर्थ है इधर साउथ है, इसका इधर नॉर्थ है इधर साउथ है। अब इसमें एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड हम लोग लगाते हैं तो इनिशियली इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को इस प्रोटॉन का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो तो अपोज करेगा, बट ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड इतना स्ट्रांग होता है तो उसको ये अपोज नहीं कर पाता, जिसकी वजह से इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अकॉर्डिंगली ये तीनों ही प्रोटॉन अलाइंड हो गए। मैग्नेटिक फील्ड का अलाइनमेंट क्या होता है, यहाँ पर देखो ये नॉर्थ है तो इधर प्रोटॉन का इधर साउथ है, ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं अलाइनमेंट। अब इस पर्टिकुलर प्रोटॉन में हम लोग बाहर से एनर्जी देंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन देंगे जो रेडियो वेव्स के फॉर्म में होता है। तो जब ये रेडिएशन इन प्रोटॉन्स को मिलेगा तो इन प्रोटॉन में से जिस प्रोटॉन की फ्रीक्वेंसी इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से मैच हो जाएगी वो उस रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेगा और वो फ्लिप हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर तीनों नॉर्थ साइड इधर है। अब ये रेडिएशन को एब्जॉर्ब कौन सा वाला किया, ये नीचे वाला। तो नीचे वाला एब्जॉर्ब करने के बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से एनर्जी लिया, वो एनर्जी इतना होता है कि इस जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उसको ये प्रोटॉन अपोजिट कर सकता है। मींस प्रोटॉन के पास अपनी ताकत नहीं थी, उसने बाहर से बाहरी शक्तियों का सहारा लिया। वो बाहरी शक्ति कौन सी थी? Electromagnetic radiation, because electromagnetic radiation में एनर्जी होता है। तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कौन सा लेगा वो डिपेंड करता है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है। इसको सिंपल एक एग्जांपल से समझते हैं हम लोग। मान लो ये एक प्रोटॉन है, अब इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन दिया गया बाहर से, तो ये मैच नहीं किया इससे, ये देखो ये फिट नहीं हो रहा है, मैच नहीं किया। अब मान लो दूसरा फ्रीक्वेंसी के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन गया, ये भी मैच नहीं किया, ये भी फिट नहीं हो रहा है। अब मान लो एक और अलग फ्रीक्वेंसी का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन आया तो ये क्या हो गया, मैच कर गया। ये देखो ये अच्छे से मैच कर गया, फिट हो गया। मीन्स हमारे पास प्रोटॉन और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन दोनों का जो फ्रीक्वेंसी है मैच कर जाता है, तो वो एनर्जी ले लेता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से, और हमारा जो प्रोटॉन है यहाँ पर ये ऐसा फ्लिप हो जाता है। इसी को हम लोग बोलते हैं रेजोनेंस। और जब भी प्रोटॉन फ्लिप होता है वहीं पर वो NMR Spectroscopy में अपना सिग्नल देता है। अब इसमें आगे और रेडिएशन आएगा अलग फ्रीक्वेंसी का, तो हो सकता है बीच वाला जो प्रोटॉन है उस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर ले, बीच वाला फ्लिप हो गया। फिर और रेडिएशन आएगा अलग फ्रीक्वेंसी का, तो जो ये फर्स्ट ऊपर वाला प्रोटॉन है वो फ्लिप हो गया। तो अल्टीमेटली जहां जहां पर ये प्रोटॉन्स फ्लिप होते जाएंगे वहां वहां पर NMR का सिग्नल उसका पीक आते जाएगा, और यही हमें नोट करना होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट यहां पर देखेंगे तो जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके अपोजिट में आ गया, तीनों प्रोटॉन का जो डायरेक्शन है अपोजिट में आ गया। तो जहां जहां पर ये अपोजिट में आता जाएगा वहीं पर उसका सिग्नल आता जाएगा, और यही NMR स्पेक्ट्रम होता है। अब इसको एक और तरीके से हम लोग समझते हैं। तो मान लो यहाँ पर हमारे पास प्रोटॉन है, इसमें हमने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाया। अब ये प्रोटॉन इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अकॉर्डिंगली अलाइंड हो गया, तो इस पोजीशन को हम लोग बोलते हैं अल्फा पोजीशन। इसमें जो एनर्जी होता है लो एनर्जी लेवल होता है प्रोटॉन का, ग्राउंड स्टेट में होता है ये। Aligned with external magnetic field, जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उसके अकॉर्डिंगली अलाइंड है, और इसको हम लोग एच नॉट से डिनोट करते हैं, कभी कभी इसको बी नॉट से भी डिनोट कर देते हैं, दोनों ही करेक्ट है। अब जब इसको बाहर से रेडिएशन मिला तो ये प्रोटॉन फ्लिप हो गया इधर, तो इस पोजीशन को हम लोग बोलते हैं बीटा पोजीशन। यहाँ पर ये हाई एनर्जी लेवल होता है, मीन्स ये जो प्रोटॉन है एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, क्योंकि इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से एनर्जी मिली हुई है। और यहाँ पर जो इसका डायरेक्शन होता है that will be opposite to external magnetic field H naught. तो यहाँ पर जो अल्फा पोजीशन से बीटा पोजीशन में कन्वर्जन हो रहा है उसी को हम लोग बोलते हैं रेजोनेंस, और उसी का हमारा Nuclear Magnetic Resonance में सिग्नल आता है। ये जो प्रोसेस है अल्फा से बीटा में कन्वर्ट होना, ये इसका अपोजिट भी हो सकता है, बीटा से अल्फा में हो सकता है। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे हम लोग, हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन पहले देंगे, फिर मैग्नेटिक फील्ड बाद में उसमें डालेंगे, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, धीरे धीरे उसको ग्रेजुअली इंक्रीज करते जाएंगे। तो पहले वो बीटा पोजीशन में रहेगा, फिर अल्फा पोजीशन में आ जाएगा, तो वहां पर भी रेजोनेंस आएगा, उसका वैल्यू भी सिमिलर होगा, सेम ही वैल्यू आएगा, उसमें कोई फर्क नहीं है।
अब हम लोग देखते हैं principle of nuclear magnetic resonance. तो अभी तक आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इसमें होता है एक spinning nucleus, the proton present in the nucleus is spinning and act as a tiny magnet. तो जो प्रोटॉन है एज ए टाइनी मैग्नेट काम करता है। ये हमारे पास प्रोटॉन है, ठीक है, इनमें क्या हो रहा है, स्पिन हो रहा है और ये एक टाइनी मैग्नेट्स है। इसमें सेकंड पॉइंट देखते हैं, effect of external magnetic field. इसमें बाहर से हम लोग एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाते हैं, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगा लिया तो इसमें क्या होता है, proton will align with H naught. ये जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उसके अकॉर्डिंगली ये जो प्रोटॉन्स है अलाइन हो जाएंगे इसके पैरेलल में, ये पैरेलल, ये पैरेलल। लेकिन कुछ प्रोटॉन इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल अलाइन नहीं होते जब मैग्नेटिक फील्ड कम रहता है, ठीक है। तो वो होता है हमारा higher energy level and opposite to H naught. कुछ प्रोटॉन ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में भी रहते हैं क्योंकि इन प्रोटॉन्स के पास हो सकता है ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड हो। तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक डाइपोल। मीन्स कुछ प्रोटॉन तो हमारे मैग्नेटिक फील्ड के अलाइनमेंट में आ जाते हैं बट कुछ नहीं आते, तो मैग्नेटिक डाइपोल प्रोड्यूस हो जाता है। मीन्स एक ही डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड नहीं रहता है, कुछ अपोजिट में भी रहता है। बट ये जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है जैसे जैसे बढ़ते जाता है ये भी इसके अलाइनमेंट में आ जाता है और मैग्नेटिक डाइपोल खत्म हो जाता है। अब अगला पॉइंट, प्रिसेशनल मोशन क्या होता है। Proton will be showing precessional motion due to interaction of spin and gravitational force of earth. तो यहाँ पर हमने बोला कि जो प्रोटॉन है उसमें स्पिन हो रहा है और उसी स्पिन के कारण मैग्नेटिक फील्ड उसमें जनरेट हो रहा है। तो उस प्रोटॉन में एक प्रिसेशनल मोशन भी होता है जो हमारा NMR के प्रिंसिपल में अप्लाई होता है। प्रिसेशनल मोशन क्या होता है इसको ठीक से समझने के लिए चलिए एक हम लोग डेमोन्स्ट्रेशन देखते हैं।
अभी आपको ये देख करके, आउटडोर देख करके लग रहा होगा कि पढ़ने वाले माहौल में हम यहाँ पर आउटडोर में कैसे आ गए। तो एक्चुअली में हम लोग यहाँ पर प्रेसेशनल मूवमेंट को समझने के लिए आए हैं। उसको हम लोग समझेंगे इस लट्टू की मदद से, जिसको हम लोग बोलते हैं स्पिनिंग टॉप। एक्चुअली में इसमें दो टाइप का मूवमेंट होता है, एक तो इस तरीके से अपने एक्सिस पे घूम रहा होता है, साथ में जब ये डगमगाता है, लास्ट में गिरने वाला होता है तो इस तरीके से लहराता है। So let's understand this topic. तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि मेरे हाथ में है एक लट्टू या फिर स्पिनिंग टॉप। इसमें प्रोसेशनल मूवमेंट होगा तो इसका जो मूवमेंट है उसमें आपको प्रॉपरली नजर रखनी है, तभी आपको ये चीज अच्छे से क्लियर हो पाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें एकदम स्टेगनेंट मूवमेंट है, अब धीरे धीरे लहराने लगेगा। इसमें दो टाइप का मूवमेंट है, एक तो ये अपने एक्सिस पे घूम रहा है, दूसरा ये वाला जो ऐसे लहरा रहा है मूवमेंट। तो जो लहरा रहा है उसी को हम लोग बोलते हैं प्रेसेशनल मूवमेंट। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर स्पिन मूवमेंट और ग्रेविटेशनल फोर्स दोनों कंबाइंड हो जाता है। तो स्टार्टिंग में ऐसे अपने एक्सिस पे ऐसे घूम रहा था, ठीक है, उसके बाद अपने एक्सिस पे तो ये घूम ही रहा था, साथ में ये ऐसे ऐसे लहरा भी रहा था due to that gravitational force. तो ये जो ऐसे लहरा रहा था, ये जो सर्कल ऊपर में क्रिएट कर रहा था, उसी को हम लोग बोलते हैं प्रेसेशनल मूवमेंट।
तो आई होप आपको प्रेसेशनल मोशन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मान लो ये हमारे पास एक लट्टू है, ये स्टार्टिंग में इस तरीके से घूम रहा है, अब बाद में ये इस तरीके से लहराने लगेगा क्योंकि उसका स्पीड कम हो गया है, तो वहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स का इफेक्ट ज़्यादा होने लगता है और एकदम बाद में ये इस तरीके से और ज़्यादा लहराएगा, ठीक है, इस तरीके से लहरा करके चलेगा और इसके बाद अल्टीमेटली ये लट्टू गिर जाता है। तो जब ये लहरा करके चलता है तो ऊपर में यहाँ पर एक सर्कल जैसा क्रिएट हो रहा है, जो मैंने डेमोन्स्ट्रेशन में भी बताया, इसी को हम लोग बोलते हैं प्रेसेशनल मोशन। तो यहाँ पर जो प्रोटॉन है वो क्या शो करता है, प्रेसेशनल मोशन भी शो करता है। ये इस तरीके से प्रोटॉन घूमता है। अब यहाँ पर हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट होता है that is precessional frequency. Spinning frequency of proton will be same. तो जो प्रोटॉन का स्पिनिंग फ्रीक्वेंसी है वो सेम होता है। ये हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है, इसमें प्रोटॉन है जो मैग्नेटिक फील्ड के अकॉर्डिंगली अलाइंड है। अब इसमें जो प्रेसेशनल फ्रीक्वेंसी न्यू होता है that is directly proportional to external magnetic field. इसका मतलब ये हुआ कि जब हम लोग यहाँ पर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे हैं, ये जो मैग्नेट है इसका एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में लग रहा है और इसको जैसे ही हम लोग बढ़ाएंगे एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को तो ये प्रेसेशनल फ्रीक्वेंसी मीन्स ऐसे जो लहरा रहा था ऊपर में वो बढ़ जाएगा, उसमें प्रेसेशन बढ़ जाएंगे। सिंपली वैसे ही जैसे कोई लट्टू चल रहा है, स्पिनिंग टॉप चल रहा है, उसको ऐसे टच कर दो, बाहर से कुछ फोर्स लगा दो तो उसमें क्या ऐसे लहराने लगता है ज़्यादा, वैसा ही, ठीक है। ये इस तरीके से इसमें प्रेसेशन प्रोड्यूस हो जाएगा जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड हम लोग लगाएंगे। अब यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ पर हमने कुछ एनर्जी दिया इस प्रोटॉन को, जो हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है NMR Spectroscopy में, तो उस एनर्जी की वजह से एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है। मीन्स इस प्रोटॉन के पास अब ज़्यादा एनर्जी हुआ। अब इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को ये अपोज कर सकता है और अपोज करने के बाद ये जो इसका प्रोटॉन का डायरेक्शन नॉर्थ साउथ था, अब ये साउथ नॉर्थ हो गया, तो यहीं पर रेजोनेंस आ गया और यहीं पर हमारा सिग्नल आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो एनर्जी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से मिला उसको हम लोग बोलते हैं डेल्टा ई, उसको डेल्टा ई से डिनोट करते हैं। Delta E is equal to होता है एच न्यू, एच होता है हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट और nu is equal to frequency of electromagnetic radiation. तो स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन में जो उस प्रोटॉन के साथ मैच कर जाता है, तो यहीं पर हम लोग को सिग्नल मिल जाता है। ये हो गया principle of nuclear magnetic resonance. अब इसको एक सिंपल एग्जांपल से हम लोग समझते हैं, that is number of signal and position of signal plays very important role in NMR.
तो ये हमारे पास C S three C S two O H है। तो यहाँ पर देख रहे हो कि Proton NMR में हम लोग प्रोटॉन को डिटरमाइन करते हैं। प्रोटॉन यहाँ पर क्या हुआ, हाइड्रोजन है, एच थ्री सी एस टू और ओ एच तीनों में ही हाइड्रोजन है। तो यहाँ पर है तो ये सारा चीज हाइड्रोजन ही, लेकिन हाइड्रोजन हाइड्रोजन में भी डिफरेंस है, कौन सा किस टाइप का हाइड्रोजन है उसके अकॉर्डिंगली सिग्नल आता है। जैसे ये मैं हूं, ये भी मैं हूं और ये भी मैं हूं, बट तीनों में डिफरेंस है, तीनों के इन्वायरमेंट में डिफरेंस है। तो वैसा ही ये जो सी एस थ्री है ये अलग इन्वायरमेंट में है, ये जो दो हाइड्रोजन है ये अलग इन्वायरमेंट में है, ये जो हाइड्रोजन है ये अलग इन्वायरमेंट में है। तो यहाँ पर अल्टीमेटली इस कंपाउंड में तीन सिग्नल मिलेंगे, इन तीनों हाइड्रोजन का एक, इन दोनों हाइड्रोजन का एक और इस हाइड्रोजन का एक सिग्नल, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर एक कंपाउंड है C S two C S two C S three. तो यहाँ पर ये जो सी एस थ्री है इसका इन्वायरमेंट और ये जो सी एस थ्री है इसका इन्वायरमेंट सेम है, क्योंकि यहाँ पर तीन हाइड्रोजन कार्बन से अटैच है और ये कार्बन सी एस टू से इधर अटैच है। सिमिलरली ये तीनों हाइड्रोजन इस कार्बन से अटैच है और ये कार्बन इधर सी एस टू से अटैच है। तो यहाँ पर जो ये एच थ्री और एच थ्री टोटल सिक्स हाइड्रोजन है, इनका एक सिग्नल आएगा और इस दो हाइड्रोजन का एक सिग्नल, तो अल्टीमेटली इसमें दो सिग्नल आएंगे। अब यहाँ पर इसका हम लोग NMR स्पेक्ट्रम देखते हैं तो वो कुछ इस तरीके से होता है। ये हमारा डेल्टा वैल्यू होता है। इसका डिटेल्स वगैरह सब देखना है तो आप हमारे एप्लीकेशन में कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं, तो आपको सारा चीज़ मिल जाएगा। अब ये हमारे पास स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से सिग्नल देता है। ये जो सी एस थ्री है ये 1.18 डेल्टा पे देता है, तो सी एस थ्री का सिग्नल ये हो गया। ये जो सी एस टू है इसका सिग्नल 3.59 पे आता है, तो ये सी एस टू का सिग्नल हो गया। और ये जो ओ एच है वो अपना 4.7 पे सिग्नल देता है, तो ये ओ एच का सिग्नल हो गया। तो अल्टीमेटली ये जो हाइड्रोजन्स है ये अलग-अलग इन्वायरमेंट में है, जिसकी वजह से उनका अलग-अलग सिग्नल आता है और उसी सिग्नल से हमें पता लगता है कोई भी कंपाउंड है उसमें हाइड्रोजन किस टाइप के हैं और कहाँ-कहाँ पर हैं, ठीक है। Position of proton help us to understand the nature of proton in compounds. तो जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जिसमें हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है तो वो वन एच एन एम आर से हम लोग पता लगा सकते हैं। इसमें कार्बन प्रेजेंट होता है उसको हम लोग C13 NMR से पता लगा सकते हैं। तो अल्टीमेटली कंपाउंड का जो स्ट्रक्चर है उसको डिटरमाइन करने में इससे हमें मदद मिलती है। तो आई होप NMR का एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपको मिल गया होगा। Thank you so much.